हाय फ्रेंड्स, आप सभी का welcome है। आज हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो है history का पे, question paper, जो कि सीबीएसई के द्वारा जो Sample question paper अभी वेबसाइट के ऊपर डाला गया है उसका पैटर्न है वो हम डिस्कस कर रहे हैं कि दोनों को हम लास्ट ईयर से this year differences क्या क्या हैं। तो सबसे पहला डिफरेंस तो आप सभी को पता है कि जो सिलेबस है उस सिलेबस को थोड़ा रिड्यूस कर दिया गया है, लेकिन question paper में भी बहुत सारे ड्रास्टिक चेंजेस हैं हमारे सामने। तो history टाइम वही थ्री आवर्स का पेपर होगा। मैक्सिमम मार्क्स पहले भी एटी थे, अभी भी एटी मार्क्स हैं। ट्वेंटी मार्क्स का प्रोजेक्ट वर्क होगा, आप सभी को पता है। तो टोटल हंड्रेड मार्क्स होंगे, एटी प्लस ट्वेंटी। सिंपल सा आप देखोगे तो इस बार जो question paper उसमें सबसे पहली बात जो देखने को मिलेगी वो है इंटरनल चॉइस, कि जो सारे सेक्शंस हैं A B C D E सभी में इंटरनल चॉइस इज अवेलेबल। तो सारा जो question paper है उसमें सिक्स सेक्शंस हैं, टोटल सिक्स सेक्शंस में पेपर को डिवाइड किया गया है सिक्स डिफरेंट सेक्शंस में। दूसरा जैसे सेक्शन ए है उसमें question paper वन से सिक्सटीन हैं वो ऑब्जेक्टिव टाइप हैं। अब ऑब्जेक्टिव का मीनिंग यहाँ पे यह है कि केवल मल्टीपल चॉइस नहीं है, बल्कि उसमें वन वर्ड्स भी हैं, उसमें पिक्चर से रिलेटेड भी हो सकते हैं। तो इस प्रकार से एमसीक्यू की जो पहले लास्ट ईयर जो एमसीक्यू थे उनकी संख्या को कम किया गया है। अब जो टर्म यहाँ पे यूज हुआ है वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का यूज हुआ है। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपके किसी <clears throat> मतलब आइडेंटिफिकेशन का या मैच दी फॉलोइंग या फिर आपके ट्रू फॉल्स हो गए, वन वन वर्ड में आंसर देना, these all are the types of objective questions. तो केवल एमसीक्यू नहीं बल्कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस भी यहाँ पे यूटिलाइज किए जा सकते हैं। यहाँ भी आपको ऑप्शन दिया गया है कि टोटल सिक्सटीन क्वेश्चन होंगे, सिक्सटीन में से केवल अटेम्प्ट यानी फिफ्टीन, यानी कोई पंद्रह आपको करने हैं। तो यहाँ भी एक तरह से आपको ऑप्शन दिया गया है। जो सेक्शन बी है वो न्यू एडिशन है इस साल से question paper में एक नया एडिशन आपके सामने है कि question number seventeen, eighteen and nineteen, these are the case based और सोर्स बेस्ड। तो सोर्स बेस्ड क्वेश्चन पहले भी आते थे, पहले ये एटीन मार्क्स के आते थे वहाँ पे, तो वहाँ पे एटीन मार्क्स को रिड्यूस करके फिफ्टीन कर दिया गया है, लेकिन यहाँ पे उनको बढ़ा दिया गया है। तो एक तरह से यदि दोनों सेक्शन के सेक्शन बी और सेक्शन ई को दोनों को यदि हम मल्टीप्लाई कर लें तो सोर्स बेस्ड क्वेश्चन है वो आपके टोटल हो जाते हैं ट्वेंटी सेवन मार्क्स। यानी एक तरीके से देखो तो सोर्स बेस्ड क्वेश्चन हैं उसका बहुत बड़ा पोर्शन इस पेपर के अंदर है, twenty seven marks are there. तो इसमें स्कोरिंग है वो बहुत ही हाई स्कोरिंग रहने वाली है इस पेपर को। यदि कोई सही प्रॉपर तरीके से अपनी रीडिंग करता है तो नॉर्मली बुक रीडिंग के लिए के ऊपर जोर देता है, तो क्योंकि twenty seven are the source based question and twenty are the project, तो around fifty marks are there which are the free marks.
ठीक है। उसके बाद सिक्स मार्क्स हैं आपके मैप के हैं, फिर आप ऑब्जेक्टिव भी ठीक ठाक लगा लेते हो तो अराउंड एटी टू नाइन्टी मार्क्स आपके कहीं नहीं गए, ठीक है। तो इसीलिए ध्यान देना है पेपर की जो आपको स्टडी करनी है वो स्टडी इसी question paper के पैटर्न के अकॉर्डिंग करनी है। नॉर्मली बेसिकली आप लोग क्या करते हो कि पूरी साल केवल थ्री मार्क्स और एट मार्क्स के क्वेश्चंस की तैयारी करते रहते हो और उनका जो टोटल वेटेज है वो कितना है, एट मार्क्स का है ट्वेंटी फोर और थ्री मार्क्स का है only twenty, twenty, twenty one, twenty two, only twelve question are there. तो twenty four and thirty four, thirty six marks are there. तो एक तरीके से आप देखो तो आप लोग है ना पूरी साल पढ़ाई करते हो, पूरी साल अपनी प्रिपरेशन करते हो केवल थर्टी सिक्स मार्क्स के लिए, जबकि बाकी बचा हुआ जो आपके पास अराउंड सेवेंटी मार्क्स का पेपर है उसकी तरफ आप इतना ध्यान देते ही नहीं हो। तो यहाँ पे जो एक नया एडिशन हुआ है सेक्शन बी में, इंटरेस्टिंग एडिशन है। ये एडिशन आपको फोर्स करेगा कि आप अपनी बुक्स की रीडिंग कीजिए और जो सबसे नेग्लेक्टेड पार्ट था history का, जो कि सोर्स वाले जो बॉक्सेज वाले जो इन्फॉर्मेशन है, जिसको ना ही तो स्कूल में पढ़ाया जाता है टीचर्स के द्वारा और ना ही <coughs> स्टूडेंट्स भी उनको सीरियसली लेते हैं, जो कि सबसे नेग्लेक्टेड पार्ट रहता है कि वहाँ पे ऐसे ही आप जैसे इंग्लिश में आप पैसेज करते हो उसी प्रकार से इन पैसेज को लेते हो और लाइन से लाइन मिलाकर आंसर्स को देने की कोशिश करते हो। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन है, ये आपको फोर्स करेंगे कि आप बुक, बुक को पढ़ें और बुक इस नॉलेज की तरफ जाएं। तो यहाँ पे जो नया इंट्रोडक्शन सेक्शन भी है, यहाँ पे seventeen, eighteen and nineteen are case based question, source based questions. Okay, यहाँ पे चार सवाल होंगे, चार में से अटेम्प्ट एनी सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन और हर पोर्शन में फोर फोर मार्क्स होंगे, फोर फोर क्वेश्चंस होंगे और वो भी मल्टीपल चॉइस वाले होंगे। यानी सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस में भी मल्टीपल चॉइस रखा गया है इस सेक्शन के अंदर। तो एक तरीके से आप देखो तो seventeen, eighteen, nineteen, three, four into three, तो twenty, twelve question are there और आपको उनमें से नाइन अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। जैसे सेवनटीन वाले क्वेश्चन है उसमें फोर एम सी क्यू होंगे तो फोर में से थ्री करने हैं, एटीन वाले में फोर एम सी क्यू होंगे उनमें से कोई थ्री करने हैं, नाइनटीन में फोर होंगे उनमें से कोई तीन आपको करने हैं, ठीक है। <clears throat> अगला हम आते हैं सेक्शन सी। सेक्शन सी जैसा पिछली बार था वैसा ही कि answers of question carrying three marks twenty, twenty one, twenty three should not be exceed of hundred marks. Hundred words में आपको आंसर देना है, तीन मार्क के क्वेश्चन होंगे। इसमें आपके लिए कोई चॉइस, इंटरनल चॉइस हो सकती है, लेकिन यहाँ पे उस प्रकार की कोई चॉइस नहीं रखी गई है। सेक्शन डी की तरफ यदि हम आए तो सेक्शन डी जैसा कि आप सबसे ज़्यादा इसी की तैयारी करते हो, तीन twenty four, twenty five and twenty six question are there. Three fifty जो इसकी वर्ड लिमिट होगी और इसके आंसर होंगे एट मार्क्स के। <clears throat> नाउ दो सेक्शन ई जो पहले भी आता था, सेक्शन ई में twenty seven, twenty eight, twenty nine question are there जो कि सोर्स बेस्ड होंगे और उनमें से हर क्वेश्चन को फाइव मार्क्स रखा गया है। लास्ट ईयर ये क्वेश्चन है वो सिक्स मार्क के होते थे तो थ्री इंटू एटीन मार्क्स होते थे, तो यहाँ पे फिफ्टीन मार्क्स इस बार रिड्यूस कर दिया गया इसको फिफ्टीन मार्क्स। लेकिन यहाँ पे सेक्शन बी को एक नया इंट्रोडक्शन दिया गया सोर्स बेस के अकॉर्डिंग।
तो यहाँ पे एक तरह से देखो तो सोर्स बेस का जो टोटल वॉल्यूम है वो बढ़ गया है। सेक्शन एफ है, उसके अंदर मैप है। मैप के अंदर दो टाइप के मैप आएंगे। पहला मैप का जो पोर्शन होगा उसमें आइडेंटिफिकेशन करना है और दूसरे में आपको फिलअप करना है। आइडेंटिफिकेशन में ये होता है कि पहले से कुछ लोकेशंस दी हुई होती है, उन लोकेशंस को आप आइडेंटिफाई करते हो, और फिलअप वाले में होता है कुछ लोकेशंस का आपको नाम दिया होता है जिन्हें कि आपको आउटलाइन मैप के अंदर फिलअप करना होता है। ठीक है, अब क्वेश्चन का कुछ स्टैंडर्ड देख लेते हैं जिससे आपको आइडिया लग जाए कि आपकी तैयारी कहाँ तक चल रही है और किस प्रकार से आपको अपनी तैयारी को और ज़्यादा स्किलफुल करने की ज़रूरत है। देखिए, ancient Mesopotamian text refers to the copper coming from a place called Magan, which place were referring to. तो मगन जो जगह है उसका नाम कहाँ से रखा गया है, कौन सी जगह के बारे में बता रहा है। <clears throat> तो यदि यूट्यूब के मेरे पुराने एमसीक्यू के आप वीडियो देखोगे तो उसमें आपको ये, ये क्वेश्चन हमने वहाँ पे कवर किया है। Whom did Ashoka appoint to spread the message of Dhamma, तो धम्म महामात्र जिसका आंसर है ये भी हमने एमसीक्यू में चैप्टर टू के जो एमसीक्यू है उसमें कवर किया है। Question number three, read the following information and mention the context in which the statement is connected. Many Kushana rulers also adopted the title Devputra और सन ऑफ गॉड। ये क्वेश्चन भी चैप्टर नंबर टू से है, मेरे एमसीक्यू को आप देख सकते हो, वहाँ पे हमने इसको कवर किया हुआ है। तो इसीलिए जब मैंने एमसीक्यू बनाए थे तो कई लोगों का ये बोलना था कि एमसीक्यू को इतना डेप्थ में क्यों लेके गए हो या इतना मैज कि consider the following statement in respect of which are the correct, इस प्रकार के इतने सारे क्वेश्चन वहाँ क्यों पूछे गए हैं। तो उसका बेसिक्स आंसर आपको मिल जाएगा कि ऐसा कोई भी सवाल आपके सामने नहीं होगा जो उन एमसीक्यू में हमने कवर नहीं किया हो, क्योंकि एमसीक्यू में डायरेक्टली इस प्रकार के डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछे जा रहे हैं, तो उन एमसीक्यू के द्वारा आप हर चीज़ को कवर कर सकते हो। इसीलिए हमने इतने डेप्थ में वहाँ पे उन एमसीक्यू को तैयार किया है। नाउ फोर्थ का भी आप देखोगे तो चैप्टर नंबर थ्री का जो एमसीक्यू सीरीज है उसमें हमने इसको कवर किया है, जिसमें हमने आंसर भी लिखा है ऑल दी फॉलोइंग, और उसमें हमने ये सारे की सारी जो स्ट्रेटेजीज हैं ब्राह्मणों के द्वारा जो इन्फोर्स की गई थी वर्ण ऑर्डर को, इन सबको वहाँ पे डिस्कस किया हुआ है। अभी तक हमारी सीरीज में हमने चैप्टर वन से फोर के एमसीक्यू कवर कर रखे हैं और ऐसा कोई भी क्वेश्चन आपको इस पेपर में नहीं मिलेगा जो उन चार एमसीक्यू की सीरीज में आपको ना मिले। तो इसलिए मैंने आपको बोला था यदि उनको आप फॉलो करते हो तो हंड्रेड परसेंट मार्क्स की गारंटी आपको होगी। अगला इमेज से रिलेटेड है, स्तूपा किसके लिए यूज होता है, तो स्तूपा से रिलेटेड स्तूप किसके लिए यूज होता है ये भी हमारे एमसीक्यू में हमने कवर किया था। फिर ये विजुअल के लिए है, ये हमसे नहीं है। <clears throat> फिर अगला ये है जो पिछले साल तक इस प्रकार के क्वेश्चन टेंथ क्लास में पूछे जा रहे थे, इस बार इसको ट्वेल्थ में एड ऑन कर दिया गया। Correct the following statement and rewrite it, के नीचे एक स्टेटमेंट दिया गया है ये गलत है, इसको दोबारा से सही करके लिखना है कि according to Jainism asceticism and the middle path are the required to free oneself from the cycle of karma. अब यदि आपने बुक को ढंग से पढ़ा हो तो मिडल पाथ की जो बात है वो जैनिज्म में नहीं की गई है बल्कि बौद्धिज्म में की गई है। तो यहाँ पे एस्टिज्म जो ब्रह्मचार्य के साथ जो अगला वर्ड जो जैनिज्म में इस लाइन में है वो आपको यहाँ पे उसको रिप्लेस कर देना है। Identify the Bhakti tradition which favoured widow remarriage, तो ये क्वेश्चन भी आप देखोगे तो वहाँ मिल जाएगा आपको। लिंगायत्स हैं उनकी इसका आंसर आपका होगा। What is the source to know about the Vaishnavism tradition in Karnataka? Karnataka में जो वीर शैव ट्रेडिशन है इसके बारे में जानने के सोर्स क्या है? तो लिंगायत्स के जो वचन हैं उनके द्वारा जो बासवना के जो वचन है उससे हम जान सकते हैं। डिफ्रेंशिएट बिटवीन नायक और अमर नायक सिस्टम, तो ये भी हमने विजयनगर एम्पायर में डिस्कस किया हुआ सवाल है। अगला ये इस प्रकार के क्वेश्चन आप देखोगे जो हमारे एमसीक्यू सीरीज है उसमें हमने बार बार किए हैं कि एक आपको रीजन, एक असर्टेशन मिलेगा, एक रीजन मिलेगा, फिर हमने नीचे उनको डिस्कस किया कि इनमें से कौन सा इसका सही आंसर है कौन सा नहीं है। तो ये सारे के सारे हमने वहाँ पे इस प्रकार के क्वेश्चंस को हमने किया है कि आपके सामने कुछ नया नहीं आए। इलेवंथ का मुगल एम्पायर वाला चैप्टर हमने पढ़ा तो उसमें आलमगीर नामा है वो औरंगजेब से कनेक्टेड है। टू आर्टिस्ट मीर सैयद अली अब्दुल समद है वो हुमायूं के साथ आए थे मुगल कोर्ट के अंदर। So how the powers of Jotdars were more effective than of zamindars, कि जो जोतदार की पावर थी वो जमींदार से कैसे ज़्यादा इफेक्टिव थी। अब इस प्रकार के क्वेश्चन है ना देखोगे तो ये क्वेश्चन डायरेक्टली ऐसा का ऐसा आपको थ्री मार्क में भी पूछा जा सकता था और मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन आपको एट मार्क में भी पूछा जा सकता है, लेकिन अब ये भी केवल वन मार्क में पूछा गया है तो आपको कम से कम एक लाइन ऐसी इफेक्टिव लाइन लिखनी है, उसके चारों तरफ आपको नहीं घूमना है, एकदम पिन दी पॉइंट लिखना है कि जोतदार कैसे जमींदारों से ज़्यादा मोर इफेक्टिव थे। तो वो पिन दी लाइन आपको वन मार्क में, वन मार्क के क्वेश्चन में जब इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो सबसे बड़ी दिक्कत यही होती है कि उसको किस प्रकार से ऐसी एक लाइन या एक ऐसा एक स्टेटमेंट ढूंढा जाए जो इससे पूरा आंसर एकदम कवर हो जाए। ये लिस्ट वाला तो आप एकदम इजी है, आप पहले पढ़ के आओगे। दिल्ली के अंदर बहादुर शाह जफर होंगे, कानपुर के अंदर आपके नाना साहब होंगे, लखनऊ के अंदर ये आप आरा के अंदर कुंवर साहब होंगे, लखनऊ के अंदर बिरजिस कादिर हजरत महल के बेटे साहब जो थे, नवाब साहब थे, वो होंगे। फिर ये देखिए Mahatma Gandhi illustrated his tactical wisdom by picking on salt monopoly, which of the following statements are correct to prove this. अब यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दे दिए गए हैं, आपको उनमें से एक लेना है, तो इसीलिए हमने करेक्ट वाले इस प्रकार के क्वेश्चंस किए थे। और ये जो पैटर्न आप देख रहे हो ये यूपीएससी वाले पैटर्न को लेके आ गए हैं, तो इसीलिए आपको एकदम एग्जैक्टली आंसर पता होना चाहिए, आप एकदम इसमें गैस वर्क नहीं कर सकते हो। फिर सेपरेट इलेक्ट्रोड्स वाले पॉइजन के बारे में किसने बोला है, तो ये सेपरेट इलेक्ट्रोड्स की फेमस लाइन है वहाँ पे, वो आप बता सकते हो। फिर रीड दी फॉलोइंग वाले जो प्रयाग प्रशस्ति का जो पैसेज दे रखा है उससे क्वेश्चन है, तो ये एक नया एडिशन यहाँ पे इस पूरे question paper में किया गया है। ये पूरा का पूरा जो बी सेक्शन है, this is the new edition from this year. Last year तक इस प्रकार के क्वेश्चन यहाँ पे नहीं होते थे, इस बार ये बी बी वाला नया एडिशन लेके आए हैं ये लोग, ठीक है। अब यहाँ पे है कि जो पैसेज वाले क्वेश्चन है उनको डायरेक्टली नहीं पूछा जा रहा है, इस बी एडिशन में जो पैसेज वाले क्वेश्चन है उनको एमसीक्यू के थ्रू पूछा जा रहा है और इसके आंसर आपको इस पैसेज से ढूंढने हैं, ओके। तो यहाँ पे आप जो लाइन से लाइन मिला के लिख देते थे वो वैसा नहीं हो पाएगा। The inscription is known as the Prashasti because, तो पहले ये इंस्क्रिप्शन को प्रशस्ति क्यों बोलते हैं, ये कहीं भी इसका आंसर आपको इसके अंदर नहीं मिलेगा। ये history की समझ आपके अंदर होनी चाहिए कि history के जो डिफरेंट सोर्सेज होते हैं उन सोर्सेज में से एक प्रशस्ति है और उसको प्रशस्ति क्यों बोला जाता है।
तो सिंपल सा it is composed in the praise of its patron की ये अपने राजा की प्रशंसा के करते हुए लिखी जाती है। तो यहाँ पे आप पूरी लाइन पढ़ लोगे, आपको कहीं भी प्रशस्ति क्या होती है ये नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पे केवल इसका, इस टाइप के क्वेश्चंस का आंसर केवल वही बच्चा कर पाएगा जिसने history क्लासेस को रेगुलर लिया है, जिसने history को बीइंग एज ए सब्जेक्ट की तरह समझा है कि प्रशस्तियाँ क्या होती हैं, इंस्क्रिप्शंस क्या होती हैं, उनकी मेन मेन फीचर्स क्या होती हैं, उनमें क्या कमियाँ होती हैं, उनको उनको हिस्टोरिकल सोर्स के रूप में यूटिलाइज किया जा सकता है तो उसमें कौन कौन सी उनकी लिमिटेशंस होती हैं। <clears throat> तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस, इस पैसेज में ये इन्फॉर्मेशन आपको कहीं से नहीं मिलेगी कि इसको प्रशस्ति क्यों बोला जाता है, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन का आंसर केवल वही दे पाएगा जिसने इस प्रशस्ति को या उसमें जो प्रशस्ति होती क्या है उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन ली होगी। तो इसी टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे हैं। तो ये क्वेश्चन इतने भी ईजी नहीं है कि आप सोचो कि डायरेक्टली इस पैसेज से इनके आंसर आपको मिल जाएँगे। जब तक आप इन पैसेज को, जैसे बुक को आप रीडिंग करते हो गहराई से, उसी गहराई से, उसी थॉट प्रोसेस के द्वारा जब तक आप पैसेज की पढ़ाई लिखाई नहीं करोगे तब तक ये पैसेज वाले क्वेश्चन नहीं होने वाले हैं। तो इसलिए <clears throat> जल्दी से जल्दी चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कीजिए। हम जल्दी ही पैसेज शुरू करने वाले हैं, स्पेशली history और पोल साइंस के, क्योंकि इस बार से पैसेज का एक इम्पोर्टेंट रोल हो गया है history के पेपर में। तो ये सारे पैसेज रिलेटेड एमसीक्यू हैं, फोर एमसीक्यूज आर देयर, उनमें से आपको तीन करने हैं, कोई भी तीन आपको कर, करने हैं। ये देख लीजिए अगला पैसेज, अगला जो पैसेज इन्होंने डेवलप किया वो पिक्चर के ऊपर डेवलप कर दिया है, ठीक है। इस पिक्चर को पढ़ते हुए आपको आंसर देने हैं। देखिए कोई एक भी लाइन नहीं है, केवल इस पिक्चर को पढ़ते हुए आपको आंसर देने हैं। तो इस पिक्चर को कैसे आप आइडेंटिफाई करोगे, पिक्चर जहाँ बनी हुई है उसके नीचे कुछ लाइन्स लिखी हुई हैं, उसके बारे में आपको सोचना है। ये पिक्चर एक्चुअली, एक्चुअली उस समय की <clears throat> जो मुगल पेंटिंग है जहांगीर की, तो जहांगीर को ये ईरान के शासक से मिलते हुए दिखाया गया है, लेकिन रियल रूप में देखो तो जहांगीर और ईरान के शासक थे वो कभी आपस में मिले ही नहीं थे, लेकिन फिर भी जहांगीर ने अपनी पेंटिंग के द्वारा ऐसा रिसेप्टेड किया। और नीचे आप देखोगे तो दो एनिमल्स आपको दिखाई देंगे, तो जहांगीर है वो लॉइन के ऊपर है और इधर वो मेमना एक आपको दिखाई दे रहा है। तो जहांगीर यहाँ पे अपने आप को ज़्यादा पावरफुल दिखा रहा है। देखिए जहांगीर का चेहरा है वो हाइट, हाइट, हाइट में है और वो दूसरा जो किंग है वो उसके लोअर पोर्शन में है। तो इन पिक्चर से आप क्या समझते हो, ये इसके ऊपर ये पूरा सवाल बनेगा और ये तभी बन पाएगा जब आप इन पिक्चर्स की आपने गहराई से अध्ययन किया हो, अदरवाइज आप इस प्रकार के क्वेश्चंस का आंसर आप डायरेक्टली नहीं दे पाओगे। कि this Mughal painting is given the name of Jahangir dream, और ये इसीलिए इसको जहांगीर का ड्रीम का नाम दिया गया है क्योंकि जहांगीर कभी जो सफाविद शासक था शाह अब्बास ईरान का, उससे कभी मिला भी नहीं था, फिर भी उसने अपने इस पिक्चर को इस प्रकार से डिस्क्राइब करवाया। The animal seen in the painting stand for, तो एनिमल्स जो देखिए जहांगीर को लॉयन के रूप में दिखाया गया है और जो शाह है ईरान के उनको लैम्ब के रूप में, मेमने के रूप में दिखाया गया है। ओके, और the globe beneath the foot of the both the emperor, दोनों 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 एम्पायर्स के नीचे जो ग्लोब है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ग्लोब एक तरह से ये बता रहा है कि अब्बास और जहांगीर दोनों ही से दो ऐसे शासक हैं जो कि इस पूरे <clears throat> world के ऊपर शासन कर रहे हैं। इस प्रकार की चीज़ों को यहाँ पे दिखाया गया है। तीसरा देखिए, मैंने पहले बात की थी comparison of the physique and posture of both the emperors in painting, कि उनका जो फिजिक और पोस्चर जैसे दिखाया गया है वो क्या आपके सामने वो रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इस प्रकार के जो क्वेश्चन हैं इनका आंसर आप कभी दे ही नहीं पाओगे जब तक आप बुक को बहुत ही डीपली आप उसको नहीं समझ पाओगे, जब तक डीपली आप उसकी रीडिंग नहीं करोगे या डीपली उसकी अंडरस्टैंडिंग आप डेवलप नहीं करोगे, तब तक इम्पॉसिबल है इस प्रकार के क्वेश्चन का आंसर दे पाना। तो ये जो नया पैटर्न सीबीएसई लेके आई है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, ये पैटर्न आपको फोर्स कर रहा है कि आप बुक्स को डीपली उसकी रीडिंग करें, केवल कहीं से या फिर विजुअली के विजुअल चैलेंज कैंडिडेट्स के लिए है। ओके, फिर नेक्स्ट वाला दोबारा से जो फिफ्थ रिपोर्ट है, चैप्टर नंबर जो आपका टेंथ वाला है, वहाँ से क्वेश्चन पूछा गया। फिफ्थ रिपोर्ट जो कि ब्रिटिश पार्लियामेंट में पेश की गई थी, तो उसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन हैं जो एम ए बी सी दोबारा से चार में से कोई तीन क्वेश्चन आपको करने हैं। फिर ये ये जो सेक्शन सी और डी है, ये वो क्वेश्चन है जिनकी हम रात दिन तैयारी करते हैं, और ये आपके टोटल जैसे मैंने बात की कितना कवर करते हैं, ट्वेल्व मार्क्स ये हैं और ट्वेंटी फोर वो हैं, तो twenty four, thirty four, thirty six marks हैं जिनकी हम रात दिन तैयारी करते हैं। ठीक है, बाकी बचे हुए पेपर को हम ढंग से, एक तरह से मैं बोलूँ आप ढंग से तैयार करते ही नहीं हो। अगर बचे हुए पेपर का और बड़ा इजी पोर्शन है जो बचा हुआ पेपर है उसको यदि सही प्लानिंग के साथ तैयार किया जाए तो हंड्रेड मार्क्स आपके कहीं नहीं गए, history में इजीली हंड्रेड मार्क्स स्कोर होते हैं। तो इनमें तो कुछ नहीं। Explain the sources use by the historians to reconstruct the history of Mauryan empire, कि मौर्यन एम्पायर के लिए कौन कौन से सोर्सेज यूज किए जाते हैं। तो there are inscription हैं, उनके कॉइन्स हैं, साथ में जो आपके मेगास्थनीज के इंडिका है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र है। There are lot of sources which can be used by the historians. The nobility was recruited continuously by the Mughal rulers from the diverse ethnic and the religious group. यहाँ पे वो बता देना आपको जो अलग अलग ग्रुप के लोग थे कि पहले ईरानी कैसे आए, फिर तुरानी लोग आए, फिर अकबर के टाइम में वो किस प्रकार से जो राजपूत शासक थे और जो भारतीय मुसलमान जिनको शेख ज़ादा के नाम से जाना जाता था उनको रिक्रूट किया गया। उसके बाद कुछ अफ-, अफगानी आए, फिर अब आप देखोगे कि बाद में शाहजहाँ और औरंगजेब के टाइम में साउथ की साइड से मराठा वगैरह दक्कनी है वो भी मुगल शासन में आने लग गए। तो ये डाइवर्स इथनिक और रिलीजियस ग्रुप का एग्जाम्पल इजीली आप जस्टिफाई कर सकते हो। अगला the battle between the hoe and plough was a long one substance the statement, ये आपका जो चैप्टर नंबर टेन है वहाँ से है, राजमहल हिल्स के अंदर <clears throat> जो बैटल ऑफ हो और प्लो की जो लड़ाई थी कि वहाँ पे किस प्रकार से जो राजमहल में ट्राइबल लोग रहते थे और उसके बाद में वहाँ पे किस प्रकार से संथालों को ब्रिटिशर्स के द्वारा सेटल आउट किया गया और उनके बीच में किस प्रकार से संथालों की विजय हुई। तो वो, वो विजय एक तरह से संथालों के नहीं बल्कि उनकी कुदाल और हल के बीच की लड़ाई थी, जिसमें लास्ट में जो हल वाले हैं वो जीत जाते हैं, उसके बारे में बताना है। ट्वेंटी थ्री वाला वो एटीन फिफ्टी सेवन के रिवोल्ट के लिए डायरेक्ट क्वेश्चन है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन की आप तैयारी करते हो जिनका आप इजीली आंसर दे सकते हो, जिसमें ऐसा कुछ देखना नहीं है कि भी ट्वेंटी थर्टी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं, उनमें से ये क्वेश्चन इजीली आ जाते हैं। सेक्शन डी में आपके पास ऑप्शन अवेलेबल हैं, सब में इंटरनल चॉइस है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है आपको। सेक्शन डी में तीन क्वेश्चन हैं तो एक पहला question book part theme A से है, दूसरा थीम बी से है और तीसरा थीम सी से है। ओके, यहाँ पे यदि आप क्वेश्चन करते हो तो केवल एक ही ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो पार्ट को टू प्लस सिक्स में जो डिसाइड किया गया है, तो जो आंसर जो चेक कर रहा है उसको दिखना चाहिए कि आपने टू वाले को भी आंसर किया है और सिक्स वाले का भी आंसर किया है। भले ही उसके बीच में आप दो दो पहले शुरुआत में टू वाले की लाइन आप लिख दो, उसके बाद दो तीन लाइन उसके बाद ब्लैंक छोड़ दो, फिर आप दोबारा से आंसर को शुरू कीजिए, जिससे कि आंसर जो मार्क्स अलॉट कर रहा है एग्जामिनर उसको दिखाई दे कि आपने उसको दो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में उसका आंसर दिया है। वैसा ही यहाँ पे जो फाइव प्लस थ्री कर रखा है तो आपको दो डिफरेंट पार्ट्स आपके दिखाई देने चाहिए आंसर्स के अंदर। तो यहाँ पे आपके पास इंटरनल चॉइस है, तो यहाँ कोई दिक्कत आपके पास है नहीं। ओके, फिर सेक्शन ई में दोबारा से ये पुराना ही सेक्शन है जो आप हर साल करते हो, जिसमें कि आपके पास जो पैसेज वाले क्वेश्चंस होते हैं वहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये पहला पैसेज है वो आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन से है, मैके साहब का जो पैसेज है बुक बुक के अंदर। दूसरा पैसेज है वो मुगल प्रिंसेस जो जहाँआरा की जो यात्रा है उससे रिलेटेड है। और तीसरा जो पैसेज है वो आपका नॉर्मली तीन पैसेज हैं, तो इसमें ये महात्मा गांधी का जो है पैसेज the Hindustan should be neither, ये आपका जो लास्ट वाला चैप्टर है जो लैंग्वेज को लेकर जो इश्यू है वहाँ से इस पैसेज को उठाया गया है। तो ये तो इजी क्वेश्चन हैं, ये हर साल हो भी जाते हैं और इनमें से तो आप कर भी लेते हो, लेकिन जो नए वाला जो पार्ट बी को जो कनेक्ट किया गया है वो पैसेज वाले क्वेश्चन दिखाई इजी देते हैं, लेकिन वो इतना इजी नहीं है, उनकी तरफ ध्यान दीजिएगा। और एमसीक्यू के पोर्शंस को रिड्यूस करके जो वन मार्क वाले क्वेश्चंस को वहाँ पे ऐड ऑन कर दिया गया है ऑब्जेक्टिव पोर्शन में, तो उसके लिए भी आपको और गहराई तक तैयारी करनी पड़ेगी, ये मेरा मानना है। अगला यदि आप देखोगे तो सेक्शन एफ में तो वो दो साइट्स होते हैं कि पहला आपको देखोगे तो ये कुछ साइट्स हैं वो जैसे ए और ये बी आपको दिखाई दे रहा है, इनको आपको आइडेंटिफाई करना है और तीन जो अलग अलग फोर डिफरेंट साइट्स होती हैं उनको आपको इसमें लेबल करना होता है। या जो थ्री डिफरेंट साइट्स हैं, जैसे ये पहला मान लीजिए आइडेंटिफाई करना है पॉलिटिकल थ्री एंड वन में, और उसके बाद आपको उसमें लेबल करना है। ओके, तो ये हमारा history क्वेश्चन था। यदि पूरी तैयारी के साथ और पूरी प्लानिंग के साथ अभी भी यदि आप अपनी तैयारी शुरू करते हो तो ऐसा कुछ नहीं है, हम इसकी जो पैसेज वाले क्वेश्चन हैं उनको दोबारा से रिवाइज करने की सोच रहे हैं इस बार से। पिछले साल भी हमने सारे पैसेज वाले क्वेश्चन को लगभग कवर किया था, लेकिन दोबारा से इसकी एक नई सीरीज़ शुरू करते हैं यूट्यूब के ऊपर। और साथ ही में यदि आप टाइम टू टाइम रिवाइज रिवीजन पे भी उतना ही ध्यान दो और एमसीक्यू के सारे जो वीडियोज़ लॉन्च होते हैं उसमें आप लाइवली उसमें उस समय पार्टिसिपेट करो तो ईजिली, ऐसा नहीं है कि history में भी आराम से आप 90 से 95 तो आराम से मार्क्स लेके आ सकते हो, कोई भी बच्चा लेके आ सकता है। लेकिन बस थोड़ा बुक रीडिंग की तरफ ध्यान देना है और केवल थ्री और एट मार्क्स की तरफ नहीं भागना है, सारे सिलेबस को कवर करना है और सिलेबस को भी होल कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग कवर करना है, क्योंकि वो किसी भी लाइन को उठाकर कहीं से कुछ भी करके आपके सामने पटक देंगे कि ये लाइन रॉन्ग है, इसको सही करके लिखो। तो समझ सकते हो आपको कितना डेप्थ के अंदर स्टडी करनी है। ओके, तो ये मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, ये मैं बेसिकली आपको बोल रहा हूँ कि बहुत अच्छा मौका है कि इसमें आप और इजीली अच्छे मार्क्स लेके आ सकते हो, लेकिन थोड़ा ये कि बुक की तरफ आपको जाना होगा। मतलब जो नोट्स वगैरह आप जो पढ़ते हो, नोट्स बना के जो पढ़ते हो, तो अगर आपने खुद के नोट्स बना के पढ़ते हो तो वेल एंड गुड है। अदरवाइज जो अगर आपने लास्ट सीनियर्स के हैं उनके नोट्स आप यूज़ कर रहे हो या मार्केट में कोई बुक्स वगैरह मिलती हैं उनको आप यूज़ कर रहे हो, तो वो छोड़ दो, बुक की तरफ जाओ, मेरा ये मानना है। Okay, thank you, bye bye.